आज हम लोग Economics में, Exercise 1 में नया रेक्चर देखने जा रहे हैं, पिछे हमें दो तीन क्लास ले चुके हैं, आज हम लोग देखेंगे Types of Economics, Economics कितने तरह का होता है, पिछले क्लास में हम आपको बताये थे, Normative और Positive Economics के बारे में, यहां आपको बताएंगे Types of Economics, Economics का दो टाइप हैं, पहला है Micro Economics, सुच में अर्थ और साज्ट्र, दूसरा होता है Macro Economics, समस्ती इसको बोलते हैं, यह ब्यापक बोलते हैं, समस्ती अर्थ असास्त है, हम लोगों को Micro Economics अभी नहीं पढ़ना, Micro पढ़ना है, तो Micro के बारे में पढ़ेंगे, Micro Economics होता क्या है, तो चली Heading मना के लिखते हैं, Micro Economics, Micro Economics क्या करता है, छोटे चोटे यूनिट का स्टेडी करता है, जो सुख्ष्म यह इसको BST बोलते हैं, लोग BST अर्थ अर्थ सास्त भी बोलते हैं, याद रखेगा, इसी का नाम BST अर्थ सास्त रहे और इसी का नाम हम लोगों क्या लेते हैं, सुक्ष मार्थ साथ, दोनों एक ही बात है, तो इसका एकनोमिक डेफिनिशन क्या होगा, यह क्या करता है, इंडिविजुल यूनिट को स्टेडी करता है, छोटे-छोटे इकाईयों को अध्यान करता है, छोटे-छोटे इकाईयों मतलब एक बेखती का डिमांड कितना है, एक जालिख हावाई, it is the study of, it is the study of of, economic action of individual, economic action of individual, action of individual and well-defined group of individuals, and well-defined group of individuals. सुच मार्थ सास में, सुच मार्थ सास्तर में, बेक्तिकत इकाई हो, बेक्तिकत इकाई हो, तद एवं सुपरिभासित बेक्तियों, बेक्तियों के समुख की आर्थी क्रियाओं का देन क्या जाता है, समुख की आर्थी क्रियाओं का अधियन क्या जाता है, आर्थी क्रियाओं का अधियन क्या जाता है, आप एक और डेफनिशन लिखना चाहते हैं एक और डेफनिशन लिख सकते हैं है इस टडी इस उसे बेटर है कि इसका फीचर्स लिखते जिये च्या कि पिश्च थाएं है Features of Micro-Economics Features बहुत अच्छे से clear कर देगा कि क्या है Micro-Economics क्या बताए था भी हम लोग Individual Unit की बात करते हैं एक कहीं की बात करते हैं BST अर्थसास की Features में तो सारा Definition आ जाता है तो सबसे पहला बोलता है Study of Individual Economic Unit Study of Individual Economic Unit देखती का तिकाई का अधियन तूसरा है Study of Micro-Variables Study of Micro-Variables सुच्म चरोक आधियन तीसरा Study of Individual Price Determination इसके अंदर क्या पढ़ेंगा वही लिखा है Study of Individual Price Determination बेक्तिकत कीमत निर्धारन का अधियन कीमत निर्धारन का अधियन ये तीन फीचर से ध्यान दीजिए वही हम आपको बढ़ी बता भी रहे हैं सिर्फ इंडिविजूल सिर्फ इंडिविजूल अगर जहां जोइंट पहुंच गए वो Micro-Economics का पाट हो जाएगा क्या लिखा पढ़िए Micro-Economics के अदर क्या होता है अभी बता रहे हैं Individual unit के बारे में एक अगरी के बारे में स्टड़ी करते हैं Individual variable के बारे में स्टड़ी करते हैं और individual price determination के एक बेखती या एक company एक form कैसे price determination करती सोचिए एक business कैसे एक बिजनस अपने वस्तु कम मुली कैसे तै करता हुगा चलो ठीक है इनका कहना है कि सारे लागत जोड़ देंगे प्लस प्रॉफिट तो पता चला आप जब लागत और प्रॉफिट जोड़ रहे हैं मार्केट में जा रहे हैं तो देखते हैं कि क्या पेन आप ही बनाते हैं और भी कमपनी बनाते होगी तो आपका लागत आ गया मालो 4 रूपिया और बोलते हैं एक, रुपया स्कम कमाएंगे नहीं तो 5 रूपियाँ है और आप ही जैसा पेन दूसरी कमपनी 4 रूपिया बेच रहे हैं तो क्या लगता है प्राइस आपकी मर्जिस से थे होगा क्या तो भी लाठा कुंडी से पटा है, मसीन से नहीं पटा है, बहुत मेहनत पड़ा है, खुब पशे ना निकला है, 2 रुपय कम से कम केजी पर कमाएंगे, लेकिन क्या कमाई पाएगा है? प्राइस अपने थे कि यहाप, कभी भी प्राइस सेलर थे नहीं करता है, और नहीं परच 23rd थे करता है, प्राइस ते ना संद्रा थे करता है, प्राइस सेलर थे करता है, लेकिन जो बड़े पैमाने पर चाहरते तो मेहाँ पर मार्केट ते करता 해, प्राइस को. अदिकत है, यह हम लोग स्टेडी करेंगे, इंडिवजूल से पहु हैं। अब हम आपको बताएंगे कि branchage of microeconomics में कौन-कौन से branchage है वो हम आपको बताने वाले हैं पहले advantages का बता देते हैं फिर branches बता देते हैं सबसे पहले मनुन लिखते हैं importance of microeconomics importance of studying microeconomics बेस्टी अर्सास के अध्यान का महत्व सबसे पहले क्या है necessary to study the economic as of all necessary to study the economy as a whole बोलता है संपुन अर्थ बेवस्था के ज्ञान के लिए आवसक है संपुन अर्थ बेवस्था के ज्ञान के लिए आवसक है दुस्टा बलता है helpful in determining economic problem helpful in determining economic problem आर्थिक समस्याओं के निर्धारन में सहयक अर्थिक निती के निर्धारन में आर्थिक निर्धारन में सहयक चौथा क्या है helpful in understanding helpful in understanding the problem of applied economics the problem of applied economics वे आवहारी करता सास्त्र के ज्ञान में सहयक आर्थिक निर्धारन में आर्थिक of capitalist economy पूंजी बादी पुर्णाली की कारी पुर्णाली के ग्यान में साहिए की कारी पुर्णाली के ग्यान में साहिए इक करके समझे कहां कहां मदद करेगा माइक्रो एकनामिक साब को तो सबसे पहले कहां मदद करेगा सबसे फर्स्ट प्रव्ण किया देखे तो नेसेसरी टू स्टडी था एकनमिक एज़ौल दरीव एकानमी पूरा समफुनागर स्टडी करना चाहते हैं पता इस त्रफ लोगों के बारे में जानना चाहते हैं पहले उसके छोटे छोटे आपना पड़ेगा जाना पुड़े गाते ना पुर्टotion के बारे में पूरे पूरे अपतरों सरकार का इंकंप हम देखे पूरी 될 Helpful in determining economic problem, आगे आपको हम पढ़ाएंगे कि कुछ economic problem है, आर्थिक समस्या है, उसको तै करने में भी मदद करता है, आपका microeconomics. Helpful in policy formulation, अगर आप नीती बनाना चाहते हैं अपने business से related तो भी आपको microeconomics मदद करेगा, चोटे-चोटे पॉइंट को यही study करता है, चोटे-चोटे बेरियेबल को यही study करता है, तो आप नीती बना सकते है अपने business के लिए. Helpful in understanding the problem of applied economics, वास्तविक अर्थसास्तर जो है, अभी के समय में जो applied economics है, उसमें जो जो समस्या हैं, उसको समझने में भी मदद करता है, आपका microeconomics और लास्ट है, helpfully in understanding the working of capitalist economy, अगर आप पुंजी वादी अर्थवश्ता में जी रहे हैं, तो उसको समझने के लिए, उसके क काम को समझने के लिए, कारी दसाओं को समझने में भी मदद करता है, microeconomics, ये क्या होता है, पुंजी वादी अर्थवश्ता आगे आपको बताएंगे, आप लोगो पढ़ना है, तीन तरह की economy होती, capitalist economy, socialist economy और mixed economy, capitalist economy का मतलब सब कुछ private आजमी के हाथ में, जैसा कि America हम होता ह socialist economy का मतलब है, China, सब कुछ सरकार का, और चाइना का concept अलग है, डेवलपेंट का, वो socialist economy जीता है, अमेर्का का development concept है, वो capitalist economy जीता है, इसलिए दोनों में टेकर होता रहता है, Russia में भी socialist economy है, तो अमेरिका जो है, वो वीरोध करता है, socialist economy हो और socialist वाला बीरोध करता है, capitalist economy हो और भारत को जानते हो, दोनों में किसी में नहीं रहता है, ये लग गूरूप में रहता है, यहाँ पर क्या चलता है, mixed economy हो, गोलता है, दोनों रखाएंगे, इसलिए देखेगा, इसको अमेरिका का साथ भी मिलता है, और रसिया और चाइना का भी साथ मिलता है, चाइना का तो अमेरिका को मालूम है, और रसिया को मालूम है, और रसिया को मालूम है, और रसिया को मालूम है, तो जब दोनों अर्थ ब्यूस्ता है, माली हमारे यहाँ जो ब्यूस्ता है, वो आपके यहाँ भी है, तो हम आपसे अटेच हो जाएंगे, यही चीज है, दुनिया बीरोज पर काना से जगड रह रही है तुम्हारा नियम गलत है। दोनों में development होता है, अब आपको चुनना है कि कौन सी जो है आपके पास economy होनी चाहिए, भारत मिक्स वाले में जीता है, बोलता है दोनों लगा देंगे, यहाँ देखो बताओ जी, अमेरिका में सब कुछ private है, रसी और चैना में सब कुछ सरकार का है, भारत में क्या है, सरकार सरकारी स्कुल भी यहां पर है तो private school भी है, सरकारी hospital भी है तो private hospital भी है, जमीन सरकार का तो जमीन प्राइवेट आजमी का भी है, ना, कारखाना सरकार का भी है तो private, हाँ यह ने, यहाँ सब चलता है, यहाँ सब कुछ है, mixed economies को बोलते हैं, तो आगे बताएंगे, इसको प्रांचेज ओफ माइक्रो एक्नोमिक्स, बेस्टी अर्थसास्तर की साखाएं, चलिए सबसे पहला ब्रांच है, पोड़क्ट प्राइसिंग थ्योरी, पोड़क्ट प्राइसिंग थ्योरी, वस्तो कीमत से धान्थ, इसके अंदर पढ़ना है लौ अफ डिमान, दिमांग का नियम, इसके अंदर पढ़ना है लौ अफ डिमान, हादूस्रा परन्प बढ़र्ट्ञ्चन इन कोस्ट थ्योरी, प्रट्चन इन कोस्ट थ्योरी, यरू लागत येवं अथपादं सिधान्त, दूसरा है फैक्टर प्राइसिंग थियोरी फैक्टर प्राइसिंग थियोरी साधन कीमत सिधान्थ फैक्टर प्राइसिंग थियोरी साधन कीमत सिधान्थ वेज़ मजदूरी रेंट लगान इंट्रेस्ट ब्याज और प्रॉफिट लव और लास्ट है एकॉनमिक बेल फैर थियोरी आर्थिक कल्यान का सिधान्थ देखी इसको समझी अच्छे से क्या क्या लिखाबा कौन सा आपको पढ़ना है कौन सा नहीं पढ़ना है तो आप लोगों के सिलेबस में सिर्फ प्रॉडक्शन प्रॉडक्ट प्राइसिंग थिऊरी पढ़ना है यह दिखो यह आपको पढ़ना है से चासर भी सेज प्रॉड़क्श का मेरा कीमत कितना मेरा क्या लगत लगें लगता होगा, कैसे पता चला है मेरा क्या लगत है बोत बच्चे को लगत आपको क्या लगत है? खुछ तो लगत नहीं भया khuna ज़ल रहा है ये पेट्टोर प्बंबहें जाकर निगी है कि लागत कैसे निकालेंगे कैसे निकालेंगे रेट वडा ला लागत मजदूर का आदमी मजदूरी दीन भर की 8 घंटा नोकरी क्या मेरे ऐसे में की जाने Energेंगे 10 Kis कवं भूल घगत आता हुगे था नोग को ना पढ़ना भ्याल कितना बचाना बचा इह हैं चु bạn कोष्ट निकालना जबनागे हैं तो इतने करिंग हैं परयशेंग थी उरी सवरी सब्सकरीश कर दें-चे ए का Norm Break इसका मतलब है किसी समान का कीमत कैसे टेकरेंगे, और किसी समान का कीमत तेकरेंगे कि आपको law of demand जाना पहिए, पहले demand जाना है फिर law of demand जाना है, demand का मतलब है, हिंदी में मांग होता है, इसका मतलब है कि एक particular price के ओपर, ठीक है, किसी particular product को जितने customer खरीदने के लिए market में जितने हैं, उसकी quantity को हम लोग बोलते है, demand quantity, कितना समान खरीदने के पहुँच रहे है, फिर production and cost theory आपको पढ़ना है, यह का करके हम लोग discuss करेंगे, यहाँ पर सिर्फ हम यह बता रहे हैं, कि कौन-कौन से branches है, क्या-क्या पढ़ना आपको micro economies के अंदर, तो फिर से हम लोग repeat कर ले, micro economies के तीन branches हैं, जिसमें हम लोग को एक पढ़ना है, दो की जानकरी आप रखें कि कौन-कौन सा है, पहला कौन सा branch है, product pricing theory, दूसरा है factor pricing theory, और तिसरा क्या है, economic welfare theory, अनि यहां आर्थी कल्यान के बारे में पढ़ना है, हम लोग services के cost factor मतलब service, factor का मतलब क्या होता है, service, सेवा की लागत, और वहाँ समान की लागत, तो हम लोग को सिर्फ समान की लागत पढ़ना है, और हम लोग इसके बाद next chapter, यह chapter यहीं तक है, इसके बाद हम लोग next chapter में देखेंगे, chapter 2, central problem of an economy, वैसे ही दोसरा chapter नहीं, unit 1 के अंदर ही आता है, अगर unit wise देखा जाए, तो अभी आप unit 1 में ही हैं, और unit 1 के अंदर गत ही यह आ रहा है, इसलिए हम लोग unit wise पढ़ेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, इसको लिख लिख लिजे,